वेल्कम तो हेल्क केर एट होम ब्रोज से लेकर और बालों तक आपको इस तरह से मसाज करनी उपर की तरफ लगा तार 15 मिट तक जब तक की तुशा आपकी हलकी सी लाल ना होने लगे आप रगड कर मसाज करें यह आप दिन में एक बार करें सुबह सुबह कर लें इसके अलावा होम रेमेडी के तौर पे काम कर लें कि जो आखों पे आपके रिंकल्स आगे हैं ककडी या खीरा जिसको कहते हैं खीरा लें आप गोल काटकर अपनी आखों पे रख लें और लंबे-लंबे काटकर अपने माथे पे रख लें इस तरह से गोल आपका कीरा आजाएगा आखों पर और लंबा-लंबा आज अब आती है home remedy की बात, home remedy बहुत simple है, दूद की मलाई लेना है, आपको ताजे दूद की मलाई लेना है, उसमें थोड़ा सा आठा मिला ले हैं, जो normal आठा आठा हमारे घर में इस्तमाल होता है, वो आठा मिला ले एक शम्मच पेस्ट जैसा तयार कर लेना है, और ये पेस्ट आपको अपने पूरे चेहरे पर, जहां जहां आपको जुर्या आई हैं, बलकि मैं तो कहूँगा पूरे चेहरे पर ही apply कर लें, apply करके आपको आदा घंटा रुखना है, आदा घंटे के अंदर आप देखेंगे कि ये जो आपका पेस्ट लगाया हुआ है, वो dry हो जाएगा सूख जाएगा, इसके बाद गीले हाथ, हाथ को गीला कर लें आप, चाहें तो दूद में गीला कर लें, नहीं तो पानी में गीला कर लें, और गीले हाथ से इसको रगड रगड कर आपको निकालना है, पूरा जो पेस्ट लगा हुआ है, इसको रगड कर आपको निकालना ह उसके आठ ठंडे पानी से मूँ दो लेना है और मूँ में तेर सारा पानी बर ले ताकि आपका मूँ फूल जाए और आखों में चीटे मार ले तो इससे आपकी जो आखों के साइट के रिंकल्स आ गए हैं गरदन पे अगर आ गए हैं आप स्वस्त रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें हम से मिलते रहें हम से मिलने के लिए आपको क्या करना है इस चैनल को सब्सक्राइब करना है अपने दोस्तों अपने रिष्टेदारों को बोलें कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें घर बैठे स्वास्त लाब पाएं डॉक्टर को दूर बगाएं और हमारे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो उनको शेर जरूर करें थैंक यू